पाजी ऐसी पलटती है कि मुके सहनी के साथ एक बड़ा खेला यहाँ पे हो गया है लोगसभा चुनाव को लेके सरगर्मी तेज है अगर बात करें बिहार की बिहार में लोगसभा चुनाव को लेके बिहार की राजिति गलियारियों में जो लगतार गर्मा गर्मी देखने के लिए मिल रहा है किसी से छुपा नहीं है अब पिछले दिनों की अगर बात करें तो एक तरफ बिमा भारती पूर्णिया से अपना नॉमिनेशन भरती है वहीं कॉंग्रेस का जंडा लेके पॉपू यादो भी नॉमिनेशन भरने पहुच जाते हैं वो भी पीछे नहीं हटते हैं अब बात करेंगे आज के सबसे बड़ी खबर के बारे में जी हां बिल्कुल लोग सभा से जुड़ा आज का ये सबसे बड़ा खबर ये है कि मुके सेहनी को यानि कि भी आईपी पार्टी को महागट बंदन की ओर से तीन लोग सभाज सीट पे चुनाओ लड़ने के लिए ओफर दिया गया है जी हाँ बिल्कूल आपको बता दे पिछले कई दिनों से मुके सहनी कभी बीजेपी के टच में थे तो कभी लालू परिवार के टच में थे लेकिन बीजेपी ने उन्हें दरकिनार कर दिया लेकिन ल महां गटबंदन में सीट बटवारा हो चुका था चालिस के चालिस सीट फिक्स हो गया थे लेकिन बाजी ऐसी पलटती है कि मुके सहनी के खाते में आज तीन सीट जाते हैं आपको बता दे तीन सीट वो कौन से है पहले मोतिहारी लोग सभा दूसरा गोपाल गंज लोग सभ लेकिन सर्थ के साथ मुके सहनी को ये तीन लोग सभा सीट दिया जाता है सर्थ ये रहता है कि मोतिहारी लोग सभा सीट से जो उमिदवार उतरेंगे वो राजत के पसंद के उमिदवार होंगे जी हाँ बिलकुल अगर देखा जाये तो मुके सहनी के साथ एक बड़ा खेला यहां पे हो गया है सीट तो उनको मिल गया है दंगे की चोट पर मुके सहनी कहेंगे कि हम तो तीन लोग सभास चुनाओ लड़ रहे हैं लेकिन पेच यहां फच गया कि चुनाओ तो मुके से हनी के नाम पे लड़ा जाएगा लेकिन राज़त के पसंद का कैंडिडेट होगा जी हम बिलकुल, जो मोतिहारे से कैंडिडेट होगा, वो राज़ेट करेगी कि किसको टिखेट मिलना चाहिए, किसको टिकेट नहीं मिलना चाहिए। बात वही हुई, कि नाम किसी और का, काम किसी और का, जैसे नाम है मुकेश तैहनी का, कि भी आईपी पार्टी को तीन लोग सभा चुनाव में सीट मिलते हैं लेकिन उसमें राजर ठपा लगाएगी कि किस कैंडिडेट को टिकेट देना है किसको चुनावी मैदान में उतारना है तो आप समझ सकते हैं बिहार की राजनीती और बिहार की लोग सभा में जो बवाल मचने वाला है उसके लिए बिहार वासियों को तयार हो जाना चाहिए तो आपको बता दे पिछले दिनों बिहार लोग सभाज चुनाओ को लेके बेजेपी पहले अपना टिकेट बटवारा करती है जिसके बाद चिराग को पास सिट मिलता है चिराग पास सिटों पर अपने उमिदवार उतारते हैं उमिदवार उतारने के बाद चिराग बुरी तरीके से ट्रोल होने लगते हैं बिहार फर्ष्ट बिहारी फर्ष्ट के नारे को उनको दरकिनार करते हुए बिहार वासियों का कहना है कि टिकेट बाटने समय जीजा फर्ष्ट नेता फर्ष्ट बिहार फर्ष्ट और बिहारी फ जोता होता है जिसके बाद आज फिर से महागट बंदन के तीन सिट मुके सहने के खाते में चला जाता है आई खबरों के लिए बने रहें जहन